नमस्कार मित्रों, इस समय आप Trans World Radio India की प्रस्तुति Satya Vachan देख रहे हैं और इस कार्यक्रम में हर समय हमारे सृष्टिकर्ता परमेश्वर के कार्यों और उसके मार्गों का हम अध्ययन कर रहे हैं। बाइबल बताती है कि हम भयानक और अद्भुत रीति से रचे गए हैं। परमेश्वर ने हमें अपने स्वरूप में बनाया है, इसलिए जो उसका भय मानते हैं अर्थात उसकी भक्ति करते हैं, उनकी वह रक्षा करता है और जीवन के पथ पर उनकी अगुवाई करता है। परमेश्वर के बिना मनुष्य का अस्तित्व नहीं है, लेकिन इस महान परमेश्वर को लोग नहीं जानते हैं और इसलिए जो उनसे भयभीत करता है या शक्तिमान प्रतीत होता है, उसकी वे उपासना करते हैं और जीवन को अपने तरीके से जीते हैं और सच्चे परमेश्वर को पहचानने से इनकार करते हैं। परमेश्वर ऐसों का नाश करता है। परमेश्वर इस्राएलियों के बीच कार्य करते हुए जगत के लोगों को अपने आप को प्रकट कर रहा था कि वे सच्चे परमेश्वर को पहचाने। लोगों ने उसके कार्य को सुना और देखा भी, लेकिन उस पर विश्वास नहीं किया। लेकिन जो उस पर विश्वास किए उसने उन्हें जीवन दिया, अर्थात अनंत जीवन। आज भी परमेश्वर हमें और संसार के लोगों को समय देता है कि वे उसे पहचाने और उसे ढूंढें। जो ऐसा करते हैं उन पर वह अपनी सामर्थ को, अपनी आशीषों को प्रकट करता है। परमेश्वर चाहते हैं कि लोग उसकी महिमा करें। उसने हमें इसलिए बनाया कि हम उसकी महिमा करें। इन दिनों हम इस कार्यक्रम में यहोशू की पुस्तक से अध्ययन कर रहे हैं। इस्राएलियों के साथ परमेश्वर द्वारा पक्ष करना कभी-कभी बाकी जातियों के साथ अन्याय सा लगता है, लेकिन परमेश्वर न्यायी परमेश्वर है और पवित्र परमेश्वर है। परमेश्वर किसी को बिना कारण नाश नहीं करता है। परमेश्वर ने संसार के सभी लोगों को उसे पहचानने का मौका दिया, लेकिन जब उन्होंने अनदेखा किया तो उसने उनको दंड दिया। यहाँ तक कि परमेश्वर की अपनी निज प्रजा इस्राएल को भी दंडित करने से वह पीछे नहीं हटा। आज इस अध्ययन में हम निरंतर परमेश्वर के इस कार्य को देखेंगे। मित्रों, इस्राएली इतिहास से हम जानेंगे कि परमेश्वर हम में क्या देखना चाहता है ताकि हम उसके योग्य जीवन जी सकें। आइए आज के अध्ययन से हम इसे समझने का प्रयास करें, लेकिन इसके पूर्व हम परमेश्वर की महिमा करें।
मित्रों, पिछले अध्याय में हमने देखा कि गिबोनी चतुराई से इसराइलियों के साथ संधि करते हैं। आज हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ेंगे और यहोशू की पुस्तक अध्याय दस में हम देखेंगे दक्षिणी अभियान, पाँच राजाओं पर विजय, सूर्य का ठहर जाना। इस अध्याय में यहोशू अमोरियों के पाँच राजाओं पर विजय प्राप्त करता है, जबकि वह दक्षिण क्षेत्र में अपना अभियान शुरू रखता है। वह दक्षिण में अपने अभियान को मक्केदा, लाकीश, लिब्नाय, एग्लोनॉय, हेब्रोन और दबीर का नाश करके समाप्त करता है। इस अध्याय में यहोशू के जीवन के लंबे दिन का वृतांत है। क्या यहोशू ने सूर्य को आकाश मंडल के मध्य थमाया था? यह प्रश्न आलोचक और पवित्र जन पूछते हैं। यहोशू के लंबे दिन के लिए निम्न स्पष्टीकरण दिए जाते हैं। आइए हम देखें। पहला है, कुछ विचारक उस पर टिप्पणी करने से पीछे हटते हैं और ऐसा व्यवहार करते हैं कि यह विषय टिप्पणी योग्य नहीं है। दूसरा, कुछ इसे गाथा कहते हैं, विशेषकर पद बारह के संदर्भ में कि उसका शाब्दिक अर्थानुवाद अस्वीकार्य हो जाता है, जो इसे चमत्कारी घटना के रूप में अस्वीकार करते हैं और जो इस दृष्टिकोण को अपनाते हैं। वह प्राय न्यायों की पुस्तक पाँच अध्याय उसके बीस पद के संदर्भ को आधार मानते हैं। आकाश की ओर से भी लड़ाई हुई, वरन तारों ने अपने अपने मंडल से सीसरा से लड़ाई की। यहाँ एक पुरानी कहावत स्मरण आती है कि काव्य कभी-कभी झूठ होते हैं। तीसरी बात देखते हैं, पद तेरह पर आधारित कुछ विचार हैं कि यह प्रकाश के परिवर्तन का चमत्कार था। और चौथा, कुछ विचारक मानते हैं कि परमेश्वर ने संपूर्ण सौरमंडल को रोक दिया था। उनके अनुसार यहोशू का यह दिन तेईस घंटे बीस मिनट का था। शेष चालीस मिनट का उल्लेख दूसरा राजा की पुस्तक बीस अध्याय उसके आठ से ग्यारह पद में पाया जाता है, जहाँ हिजकिय्याह राजा के लिए परमेश्वर ने धूप घड़ी की छाया दस अंश पीछे लौटाई थी। यह उसके जीवन दान की प्रतिज्ञा का चिन्ह था। पांचवी बात, कुछ विचारकों का मानना है कि परमेश्वर ने सूर्य चमकाने की अपेक्षा उसे अंधकारमय कर दिया था। बार्कले संस्करण में लिखा है, हे सूर्य गिबोन में ठहर जा। अमेरिकी स्टैंडर्ड संस्करण में टिप्पणी में है, सूर्य शांत रहा। इंटरनेशनल स्टैंडर्ड बाइबल इंसाइक्लोपीडिया में मॉन्डर कहते हैं कि यहोशू ने संपूर्ण रात्रि 40 मील यात्रा की थी और बैरियों पर अकस्मात आक्रमण किया। वह जुलाई का महीना था और छाया के अनुसार समय 105 से 120 अंश था, अर्थात छाया नाम मात्र को नहीं थी और यहोशू नहीं चाहता था कि धूप तेज हो। छठवीं बात है, सर्वोत्तम व्याख्या है चार और पाँच को संयोजित करके। यहोशू को अधिक प्रकाश और कम गर्मी की आवश्यकता थी, अतः परमेश्वर ने पत्थरों की आंधी से धूप को कम किया। पद बारह में परमेश्वर ने पृथ्वी की गति कम की। हे सूर्य, तू गिबोन पर से स्पष्ट है कि धूप गिबोन पर कड़ाके की थी। हे चंद्रमा, तू अय्यालोन की तराई के ऊपर थमा रहा। गिबोन 31 अंश लेटिट्यूड और इक्यावन मिनट उत्तर में है। यह एक चमत्कार था। हम देखते हैं गिबोन की चमत्कारी रक्षा। इस अध्याय में व्यक्त प्रत्येक घटना की पृष्ठभूमि में गिबोनियों के साथ बांधी यहोशू की वाचा है। यहोशू को यह वाचा बांधने की अनुमति नहीं थी, परंतु अब क्योंकि उसने वाचा बांधी थी, इसलिए उसे निभाने के लिए वह बाध्य था। यहोशू की पुस्तक दस अध्याय उसके एक से चार पद में अब हम आगे पढ़ते हैं। लिखा है, जब यरूशलेम के राजा अदोनी सेदेक ने सुना कि यहोशू ने ऐ को ले लिया और उसका सत्यानाश कर डाला है, और जैसा उसने यरीहो और उसके राजा से किया था, वैसा ही ऐ और उसके राजा से भी किया है। और यह भी सुना कि गिबोन के निवासियों ने इस्राएलियों से मेल किया और उनके बीच रहने लगे हैं। तब वे बहुत डर गए, क्योंकि गिबोन बड़ा नगर वरन राजनगर के तुल्य और ऐसे बड़ा था, और उसके सब निवासी शूरवीर थे। इसलिए यरूशलेम के राजा अदोनी सेदेक ने हेब्रोन के राजा होहाम, यर्मुत के राजा पीराम, लाकीश के राजा यापी और एग्लोन के राजा दबीर के पास यह कहला भेजा, मेरे पास आकर मेरी सहायता करो और चलो हम गिबोन को मारें, क्योंकि उसने यहोशू और इस्राएलियों से मेल कर लिया है। जब इन राजाओं ने सुना कि गिबोनियों ने इसराइल के साथ संधि कर ली है, तब वे उनका नाश करने निकल पड़े। गिबोनी हब्बी भी कहलाते थे।
आगे हम पढ़ते हैं यहोशू दस उसके पांच पद में आगे लिखा है, इसलिए यरूशलेम, हेब्रोन, यरमूत, लाकीश और एग्लोन के पांचों एमोरी राजाओं ने अपनी अपनी सारी सेना इकट्ठी करके चढ़ाई कर दी और गिबोन के सामने डेरे डालकर उससे युद्ध छेड़ दिया। आगे देखते हैं कि गिबोनियों ने फिर क्या किया। यहोशू दस के छह में लिखा है, तब गिबोन के निवासियों ने गिलगाल की छावनी में यहोशू के पास यूं कहला भेजा, अपने दासों की ओर से तू अपना हाथ न हटाना, शीघ्र हमारे पास आकर हमें बचा ले और हमारी सहायता कर, क्योंकि पहाड़ पर रहने वाले एमोरियों के सब राजा हमारे विरुद्ध इकट्ठे हुए हैं। उन्होंने प्राण बचाव का संदेश यहोशू को भेजा, सहायता कर, शीघ्र आ, हमें बचा। यहोशू दस अध्याय उसके सात से नौ पद में आगे हम पढ़ते हैं, तब यहोशू सारे योद्धाओं और सब शूरवीरों को संग लेकर गिलगाल से चल पड़ा और यहोवा ने यहोशू से कहा, उनसे मत डर, क्योंकि मैंने उनको तेरे हाथ में कर दिया है। उनमें से एक पुरुष भी तेरे सामने टिक न सकेगा। तब यहोशू रातों रात गिलगाल से जाकर एकाएक उन पर टूट पड़ा। यहोशू उनकी सहायता के लिए आया। इसके मेरे विचार में दो कारण थे। पहला, वाचा के कारण वह बाध्य था। दूसरा, उसे परमेश्वर का आदेश प्राप्त था कि वहां के निवासियों को नष्ट कर दे। उसकी सेना ने चढ़ाई की और परमेश्वर ने उन्हें खदेड़ दिया। यहोशू की पुस्तक दस अध्याय उसके बारह से चौदह पद में आगे लिखा है, उस समय अर्थात जिस दिन यहोवा ने एमोरियों को इस्राएलियों के वश में कर दिया, उस दिन यहोशू ने यहोवा से इस्राएलियों के देखते इस प्रकार कहा, हे सूर्य तू गिबोन पर और हे चंद्रमा तू अय्यालोन की तराई के ऊपर थमा रह। और सूर्य उस समय तक थमा रहा और चंद्रमा उस समय तक ठहरा रहा जब तक उस जाति के लोगों ने अपने शत्रुओं से बदला न लिया। क्या यह बात याशार नामक पुस्तक में नहीं लिखी है कि सूर्य आकाशमंडल के बीचों बीच ठहरा रहा और लगभग चार पहर तक न डूबा? न तो उससे पहले कोई ऐसा दिन हुआ और न उसके बाद।
जिसमें यहोवा ने किसी पुरुष की सुनी हो, क्योंकि यहोवा तो इस्राएल की ओर से लड़ता था। आज भी परमेश्वर अपने लोगों की रक्षा करता है। इस अध्याय के आरंभ में हमने यहोशू के इस लंबे दिन के बारे में विभिन्न व्याख्याएँ देखी हैं। यहोशू अध्याय 10 उसके 12 पद के अनुसार मेरे विचार में परमेश्वर ने संपूर्ण सौरमंडल को रोक दिया था कि यह चमत्कार ठहरे। सूर्य शांत हो गया था। यहोशू को अधिक प्रकाश की आवश्यकता थी कि युद्ध अविरात रहे, अर्थात चलता रहे। अतः परमेश्वर ने सौरमंडल को रोक दिया और पत्थरों की आंधी द्वारा धूप को कम किया। परमेश्वर ने सूर्य की गति थाम ली कि यहोशू की विजय पूरी हो। किसी प्रोफेसर ने कहा, एक मनुष्य के लिए संपूर्ण सौरमंडल की गति रोकना हास्यास्पद है। यह काल्पनिक प्रतीत होगा, परंतु परमेश्वर ने निश्चय ही यह चमत्कार किया है। उसने अपने पुत्र को संसार में भेजा कि पापियों के लिए अपनी जान दे। यह तो सूर्य को रोकने से भी अधिक विस्मयकारी है। सूर्य को रोककर परमेश्वर ने अपनी बुद्धि और अपनी सामर्थ का प्रदर्शन किया। अपने पुत्र को संसार में भेजकर मानव रूप में क्रूस पर मरने दिया, तो वह उसके प्रेम का प्रदर्शन था। यदि आप पृथ्वी पर एकमात्र मनुष्य होते तो मसीह यीशु आपके लिए भी मरता। वह प्रोफेसर इसे भी मूर्खता कहेगा, और यह है भी, परंतु हमारे पास इसके लिए एक विशेष शब्द है, अनुग्रह। इफिसियों की पत्री अध्याय दो उसके आठ पद में पौलुस लिखता है, क्योंकि विश्वास के द्वारा अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ है, और यह तुम्हारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर का दान है। जी हाँ, उद्धार हमारे परिश्रम से नहीं परंतु उसके अनुग्रह के द्वारा हमें प्राप्त होता है। आगे देखते हैं मकेदा में विजय। यहोशू की पुस्तक दस अध्याय उसके पंद्रह से उन्नीस पद में लिखा है, तब यहोशू सारे इस्राएलियों समेत गिलगाल की छावनी को लौट गया। वे पाँचों राजा भागकर मकेदा के पास की गुफा में जा छिपे। तब यहोशू को यह समाचार मिला, पाँचों राजा मकेदा के पास की गुफा में छिपे हुए हमें मिले हैं। यहोशू ने कहा, गुफा के मुँह पर बड़े-बड़े पत्थर लुढ़काकर उनकी देखभाल के लिए मनुष्यों को उसके पास बैठा दो, परंतु तुम मत ठहरो। अपने शत्रुओं का पीछा करके उनमें से जो जो पिछड़ गए हैं उनको मार डालो। उन्हें अपने अपने नगर में प्रवेश करने का अवसर न दो, क्योंकि तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने उनको तुम्हारे हाथ में कर दिया है।
मित्रों, स्मरण कीजिए कि इन राजाओं और इनकी प्रजाओं को 420 वर्ष दिए गए थे कि वे परमेश्वर की ओर आ जाने का चुनाव कर लें। परमेश्वर ने यह भी स्पष्ट कर दिया था कि वह उनका देश इसराइल को देने जा रहा था और जो उसमें आस्था रखेंगे वे नाश न होंगे वरन उद्धार पाएंगे। इसराइल को उस देश से 420 वर्ष बाहर रहना था जब तक कि एमोरियों के अपराध का घड़ा भर नहीं जाता। अब वह समय आ गया था, परमेश्वर इसराइल के वंशजों को लाल सागर पार करवाकर उनके ही हित में नहीं वरन अपने सामर्थ्य द्वारा मुक्ति के प्रदर्शन हेतु भी लाया था, जैसा उसने मिस्र देश में उनकी अंतिम रात के समय मृत्यु के दूत को भेजकर किया था कि जिस घर के द्वार पर लहू न हो वहां मृत्यु हो। यह केवल मिस्रवासियों को विश्वास दिलाने के लिए ही नहीं था कि उनके समस्त देवी देवताओं पर प्रभुता संपन्न एक सच्चा एवं जीवित परमेश्वर है, वरन प्रतिज्ञा के प्रदेश में वास करने वालों के लिए भी था। आपको याद होगा कि राहाब वेश्या ने क्या कहा था। हमने सुना है कि परमेश्वर ने कैसे तुम लोगों के लिए लाल सागर का पानी सुखाया था। उसने विश्वास किया। अब क्योंकि वह विश्वास कर सकी थी तो दूसरे लोग भी विश्वास कर सकते थे। फिर भी जिन्हें जान का खतरा था और जो समाप्त होने वाले थे, उन्होंने विश्वास नहीं किया। उन्होंने परमेश्वर की दया को अस्वीकार किया और परिणाम स्वरूप उन पर दंड मंडरा रहा था। मेरे मित्रों, वह संदेश कभी भी बदला नहीं। परमेश्वर जगत से प्रेम करता है। परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि अपना एकलौता पुत्र दे दिया कि आप उस पर विश्वास करें तो नाश ना हो। यदि आप उस पर विश्वास नहीं करेंगे तो क्या नाश हो जाएंगे? निश्चय ही। इन लोगों के साथ यही तो हो रहा है। वे परमेश्वर में विश्वास करने को तैयार ही नहीं हैं। आपको यह बात अच्छी नहीं लगेगी और आप इसे दूसरे रूप में देखना चाहेंगे, परंतु परमेश्वर का वचन यही कहता है कि उन्हें मौका दिया गया, विश्वास करने का अवसर दिया गया, लेकिन उन्होंने विश्वास नहीं किया। आज भी हमारे बीच बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सब कुछ जानते हुए भी उस पर विश्वास नहीं करते हैं। यहोशू 10 अध्याय उसके 24 और 25 पद में आगे लिखा है, जब वे उन राजाओं को यहोशू के पास निकाल ले आए, तब यहोशू ने इसराइल के सब पुरुषों को बुलाकर अपने साथ चलने वाले योद्धाओं के प्रधानों से कहा, निकट आकर अपने अपने पांव इन राजाओं की गर्दनों पर रखो। और उन्होंने निकट जाकर अपने अपने पांव उनकी गर्दनों पर रखे।
तब यहोशू ने उनसे कहा, डरो मत और न तुम्हारा मन कच्चा हो या बांधकर दृढ़ हो, क्योंकि यहोवा तुम्हारे सब शत्रुओं से जिनसे तुम लड़ने वाले हो ऐसा ही करेगा। यह राजाओं का प्रभावशाली प्रदर्शन था। चालीस वर्ष पूर्व इन्हीं राजाओं के भय से इसराइल के भेदियों ने कहा था, हम इस देश में प्रवेश नहीं कर पाएंगे, हम उन पर कभी जयवंत न होंगे। यहोशू ने अपने सेना नायकों से कहा कि वे अपने अपने पांव उनके गलों पर रखें, क्योंकि वह उनके मन को आत्मबल प्रदान करना चाहता था। वे डरे हुए थे और यही कारण है कि यहोशू उनके मनोबल को बढ़ाना चाहता था। विश्व युद्ध प्रथम की एक कहानी है। एक योद्धा ने सबसे अधिक जर्मन सैनिक पकड़े थे। उससे किसी ने पूछा, इनको पकड़ते समय आपको कैसा लगा था? उसने उत्तर दिया, मेरी तो जान ही निकल गई थी। ठीक यही मनोदशा इसराइलियों की थी। परमेश्वर उन्हें उत्साहित करना चाहता था। यहोशू ने उन राजाओं की गर्दन काटकर उन्हें पेड़ पर लटका दिया ताकि दूसरे लोग भी देखें कि परमेश्वर यहोशू के साथ है। यहोशू की पुस्तक दस अध्याय के सत्ताईस पद में आगे लिखा है, सूर्य डूबते डूबते यहोशू से आज्ञा पाकर लोगों ने उन्हें उन वृक्षों पर से उतार के उसी गुफा में जहां वे छिप गए थे डाल दिया और उस गुफा के मुंह पर बड़े-बड़े पत्थर रख दिए। वे आज तक वहीं रखे हुए हैं। इसराइल चाहता तो उन राजाओं को गुफा में बंद रहने देता कि वे भूख से मर जाएं। उन्हें घात करना अधिक मानवीय था। अतः उन्होंने उन्हें घात किया। वे उन्हें मुक्त नहीं कर सकते थे और उस समय उनके पास बंदीगृह भी नहीं थे कि उन्हें वहां रखते। क्या आप सोचते हैं कि हम अधिक सभ्य हैं? हमारे देश के प्रत्येक क्षेत्र में अव्यवस्था के बारे में आपका क्या विचार है? अतः हमें इसराइल के इस व्यवहार की आलोचना का अधिकार नहीं है। उनमें तो अपराध था ही नहीं और पाप एवं दुष्ट जाति के साथ समस्या निवारण की उनकी यह अपनी रीति थी। यदि इन राजाओं को मुक्त कर दिया जाता तो वे यहोशू से विद्रोह करते और हजारों की मृत्यु के उत्तरदायी होते। उन राजाओं की मृतक देह को रात में लटका नहीं छोड़ा गया। क्यों? क्योंकि व्यवस्था विवरण की पुस्तक 21 अध्याय उसके 23 पद में लिखा है, शव रात को वृक्ष पर टंगा न रहे, अवश्य उसी दिन उसे मिट्टी दे देना, क्योंकि जो लटकाया गया हो वह परमेश्वर की ओर से शापित ठहरता है। इसलिए जो देश तेरा परमेश्वर यहोवा तेरा भाग करके देता है, उसकी भूमि को अशुद्ध न करना। और नए नियम में पौलुस कहता है गलातियों के पत्री तीन अध्याय उसके तेरह पद में, मसीह ने जो हमारे लिए शापित बना, हमें मोल लेकर व्यवस्था के शाप से छुड़ाया, क्योंकि लिखा है, जो कोई काठ पर लटकाया जाता है वह शापित है। मसीह यीशु क्रूस पर लटकाया गया था, परंतु उन्होंने क्रूस पर से उतार लिया, क्योंकि लिखा है कि काठ पर लटकाया गया प्रत्येक जन शापित है। उसने आपके और मेरे लिए पाप के श्राप को उठाया था, ताकि मैं और आप उस भयानक मृत्यु से बचाए जाएं। यहोशू की पुस्तक दस अध्याय उसके इकतालीस से तैंतालीस पद में लिखा है, और यहोशू ने कादेश बरने से ले अज्जा तक और गिबोन तक के सारे गोशेन देश के लोगों को मारा। इन सब राजाओं को उनके देशों समेत यहोशू ने एक ही समय में ले लिया, क्योंकि इसराइल का परमेश्वर यहोवा इसराइलियों की ओर से लड़ता था। तब यहोशू सब इसराइलियों समेत गिलगाल की छावनी में लौट आया। मेरे मित्रों, यह महत्वपूर्ण है कि हम समझें कि इसराइल की विजय और प्रतिज्ञा के देश पर अधिकार परमेश्वर की ओर से था। आज हमारी विजय मसीह में है। विजयी जीवन हमें अंतर्वासी मसीह का जीवन है। हमें सब आत्मिक आशीषों से धन्य किया गया है। ये उसकी प्रतिज्ञा की संपदा है। मेरे मित्रों, आज मुझे और आपको भी यदि जयवंत जीवन जीना है तो मसीह की निकटता में आना है। जिस प्रकार परमेश्वर ने यहोशू और इसराइल की सहायता की, आज भी वह हमारी सहायता करने के लिए तैयार और तत्पर है। लेकिन मुझे और आपको उसकी आज्ञाओं का पालन करना है। क्या आज आप उसकी आज्ञाओं का पालन करते हैं?
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
मित्रों, ये बात सत्य है कि परमेश्वर ने इसराइल को जीत और आधिपत्य दिया। आज विश्वासियों के लिए जीत मसीह में है। एक विजयी जीवन उसके बगैर हम नहीं जी सकते, क्योंकि उसने यीशु मसीह को हमारे लिए भेजा कि हमारे लिए दुख उठाए। जो इस बात पर विश्वास करते हैं उनके लिए बाइबल कहती है कि उन पर दंड की आज्ञा नहीं है, लेकिन जो उसे इनकार करते हैं वे दोषी ठहर चुके हैं और न्याय उन पर जल्द आने वाला है। जिन घटनाओं को आज हम देखेंगे वे इसका एक उदाहरण है। परमेश्वर ने आपके लिए और मेरे लिए इस उत्तम व्यवस्था को किया कि हम अनंत मृत्यु को, नरक जो कहलाता है, उससे बच सकें।
उसने बचने का दूसरा और कोई उपाय नहीं है। इसलिए यीशु कहते हैं, मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूँ, बिना मेरे द्वारा कोई परमेश्वर के पास नहीं पहुँच सकता, अर्थात परमेश्वर के पास नहीं पहुँच सकता। यीशु हमारे पापों से उद्धार का प्रबंध है जिसे हमारे लिए उपलब्ध करा दिया गया है, लेकिन उसके इस स्वर्गीय आशीष को हम तभी प्राप्त कर पाएंगे जब हम इसे स्वीकार करेंगे। बहुत से लोग इन सच्चाइयों को जानते हैं लेकिन उसे स्वीकार नहीं करते हैं। ये तब परमेश्वर के पास आते हैं जब किसी संकट में पड़ते हैं। मित्रों, हमारे लिए समय दिया गया है, इसलिए इस दिए हुए समय में हम उसे प्रत्युत्तर दें, इससे पहले कि अनुग्रह का समय समाप्त हो जाए। हम आपके लिए प्रार्थना करना चाहेंगे ताकि परमेश्वर इस संबंध में आपकी सहायता करने पाए। आइए हम प्रार्थना करें। हमारे स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं प्रभु कि आपके अनुग्रह से पिता ये वचन हमें मिला है, और जब प्रभु आपने ये अवसर हमें दिया है कि ये समय जो हमारा जीवन का है, इस जीवन में प्रभु हम आपके पास पहुंचने का इंतज़ाम करने पाएँ, ताकि उस अनंत जीवन में हम आनंद के साथ आपसे पापों की क्षमा प्राप्त करके समय व्यतीत कर सकें। पिता, हम प्रार्थना करते हैं हमारे सभी दर्शकों के लिए जो ये निर्णय लेते हैं पिता, और उनके निर्णय के द्वारा से प्रभु आप उन्हें आशीषित करें। हमारी प्रार्थना है प्रभु कि हर एक व्यक्ति जो आपके निकट आता है प्रभु, उसके पापों को क्षमा करें, उसे अपने बेटे और बेटी के रूप में स्वीकार करें। प्रभु, हम सब आपके बिना अधूरे हैं, और प्रभु हमारी प्रार्थना है कि जब आपके लोग आपके पास आते हैं, आपके बच्चे आपके पास आते हैं, आप उन्हें कभी भी अस्वीकार नहीं करते। इसलिए सारी बातों के लिए पिता आपको धन्यवाद देते हुए इस विनती को हमारे यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। मित्रों, आज का कार्यक्रम आपको कैसा लगा? एक मिस कॉल के द्वारा आप हमें सूचित कर सकते हैं, और अधिक जानकारी के लिए आप हमसे फ़ोन के द्वारा या एसएमएस के द्वारा भी संपर्क कर सकते हैं। अगले प्रसारण तक परमेश्वर के साथ उसकी आशीषों में बने रहें। नमस्कार।